नहीं करते कि दूसरों के ऊपर निर्वर रहना बुद्धिमानी नहीं है बुद्धिमान व्यक्ति को अपने ही पैरों पर तिर्ड़ता पूरवक खड़ा होकर कारेक करना चाहिए हमारे व्यक्तित्वी की उत्पत्ती हमारे विचारों में है इसलिए ध्यान रखें कि आप क्या विचारते हैं सब्द कौन हैं विचार मुख्य हैं और उनका असर दूर तक होता है यदि शंसार में कोई पाफ है तो वह है दुर्बलता हमें हर परकार की कमजोरिया दुर्बलता को दूर करना चाहिए दुर्बलता पाफ है दुर्बलता मृत्यू के समान है हमारे विचार चीजों को खुबसूरत या बदसूरत बनाते है सारी दुनिया हमारे मन में ही है इसलिए चीजों को नई रोसनी में सकारात्मक्ता से देखना सीखे यदि अच्छी चीजे आये तो उनका स्वाकत है यदि वो जाती है तो भी उनका स्वाकत है जाने दो जब वे जाती है जब वे आती है तब भी धन है जब जाती है तो भी धन है दुनिया में अधिकांस लोग इसलिए सफल हो जाते हैं क्योंकि विपरित परिस्थितियां आने पर उनका साहस तूट जाता है और वह भैभीत हो जाते हैं आप जोखिम लेने से भैभीत ना हो यदि आप जीतते हैं तो आप नेत्र कर सकते हैं यदि हारते हैं तो आप तूसरों का मार्ग दरसन कर सकते हैं जब तक मनुस्य के जीवन में सुख दुख नहीं आएगा तब तक मनुस्य को यह ऐसास कैसे होगा कि जीवन में क्या सही है और क्या गलत है जो आपकी मदद कर रहा है उन्हें न भूरे जो आपको प्यार कर रहा है उन्हें नफरत न करे जो आप पर विश्वास कर रहा है उन्हें धोखा न दे पढ़ने के लिए जरूरी है एकागरता एकागरता के लिए जरूरी है ध्यान ध्यान से ही हम इंदरियों पर सन्यम रखकर एक कांकरता प्राप्त कर सकते हैं धर्म ही हमारे राष्ट की चीवन सकती है यह सकती जब तक सुरक्सित है तब तक विश्व की कोई भी सकती हमारे राष्ट को नस्थ नहीं कर सकती तो च्वस्तियों के लिए कभी प्राथना ना करें यदि आप केबल सार्रिक आराम की ही आकांचा करते हो तो पसू और मनुस्थ में क्यान दरें हम हमेशा अपनी कमजोरियों को अपनी सक्ती बताने की कोशिस करते हैं अपनी भावकता को प्रेम कहते हैं और अपनी कायरता को ठहर है जब लोग तुम्हें गाली दें तो तुम उन्हें आसिरवात कितर है सोचो कि तुम्हारे जूटे दंब को बाहर निकाल कर वो तुम्हारे कितनी मदद कर रहे हमें ऐसी सिच्छा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार मन की सकती बढ़े बुद्धी का विकास हो और मन उस्से अपने पैरों पर खड़ा हो सके कर्म योग का रहस्य है कि बिना किसी फल की इच्छा के कर्म करना है या भगवान कृष्वे द्वारा स्रीमत भगवत कीता में बताया है जिस समय जिस काम के लिए प्रतिग्या करो ठीक उसी समय पर उसे करना ही चाहिए नहीं तो लोगों का विस्वास उठ जाता है जीने के साथ लगातार सीखते भी जाना चाहिए इस भरोसे पर नहीं रहना चाहिए कि उम्र अपने साथ बुद्धी भी लेकर आएगा कुछ मत पूचो बदले में कुछ मत मागो जो देना है वो तो वो तुम तक वापस आएगा पर उसके बारे में अभी मैं सोचो जो सत्य है उसे साहस पूर्बग निर्भिक होकर लोगों से खाऊ उससे किसी को कस्ट होता है या नहीं इस पर ध्यार मत दो बागी यहां तक पहुंच गए हो तो उसका मलब वीडियो आपको काभी वसना है आपसे निवेदेना है कि यह मोठी वाला बटन दबा के इसे लाइक चरू कर और कमेंट बॉक्स पर चरू बता के जाना कि वीडियो आपको कैसी लगी दूसरा आपने वीडियो किस प्रकार के देखना चाहेंगे और किस टॉपिक पर चरू बता के जाना दूसरा चैल में नए हो तो सब्सक्राइब चरू करना अगी हसते रहो, मस्काते रहो और ऐसे ही हमारे चैनल पर मोडिवेशनल स्टोरीज जिंदगी वालाओ से संबंदीत हाई पावर मोडिवेशनल वीडियो पेड़ना दाई बाती और महाल लोगों के अन्मोल विचार संते रहे और अपने अंदर के मोडिवेशन को हमेशा जगाए रहे मिलते एंगी वीडियो में गडब्लेस यो